नमस्कार, NewsClick के डेली राउंडअप में आपका स्वागत है। आइए नजर डालते हैं एक बार हेडलाइंस पर। दिल्ली में एक सप्ताह का कर्फ्यू, राजस्थान में तीन मई तक कड़ी पाबंदियां। देश में छठे दिन भी रिकॉर्ड दो लाख तिहत्तर हजार आठ सौ दस नए मामले, अब तक डेढ़ करोड़ से ज्यादा लोग संक्रमित। कोविड ने बढ़ाया अमीर गरीब के बीच फासला, कोरोना का नया खतरा शहरों से कस्बों गांवों की तरफ भी। कोरोना वायरस के मामलों में हो रही भयावह बढ़ोतरी को देखते हुए दिल्ली में सोमवार रात से 26 अप्रैल की सुबह तक कर्फ्यू लगा दिया गया है, जबकि दूसरी तरफ राजस्थान सरकार ने भी महामारी के बढ़ते प्रकोप को देखते हुए 3 मई तक कर्फ्यू को लगा दिया है। हालांकि कर्फ्यू के दौरान जो पाबंदियां सरकार लगा रही है वो लॉकडाउन जैसी ही है, लेकिन सरकार ने इन्हें लॉकडाउन नहीं पाबंदी बोल रही है। दिल्ली में लगी पाबंदियों का फैसला उपराज्यपाल अनिल बैजल और मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल के बीच हुई बैठक में लिया गया। दिल्ली मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर बताया कि आज सोमवार रात 10 बजे से अगले सोमवार सुबह 5 बजे तक कर्फ्यू जारी रहेगा। उन्होंने कहा, इस लड़ाई में जनता की मदद जरूरी है। दिल्ली में पिछले 24 घंटों में कोरोना वायरस संक्रमण के करीब 25,500 नए मामले सामने आए हैं, इसलिए लॉकडाउन बहुत जरूरी है। केजरीवाल ने जनता को विश्वास दिलाते हुए कहा कि 6 दिन के लॉकडाउन के दौरान आवश्यक सेवाएं जो हैं वो जारी रहेंगी। वहीं दूसरी तरफ केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा आज सोमवार 19 अप्रैल को जारी आंकड़ों के अनुसार देश में लगातार छठे दिन भी कोरोना के रिकॉर्ड दो लाख तिहत्तर हजार आठ सौ दस नए मामले दर्ज किए गए हैं। इसके अलावा कोरोना से लगातार तीसरे दिन अब तक की एक दिन की सबसे ज्यादा 1619 मरीजों की मौत हुई है। साथ ही इसी बीच देश भर में कोरोना से पीड़ित एक लाख चौवालीस हजार एक सौ अठहत्तर मरीजों को ठीक किया गया है और एक्टिव मामलों में एक लाख अट्ठाईस हजार तेरह मामलों की बढ़ोतरी हुई है। देश में कुल संक्रमित मरीजों की संख्या बढ़कर एक करोड़ पचास लाख इकसठ हजार नौ सौ उन्नीस हो गई है, जिनमें से एक लाख अठहत्तर हजार सात सौ उनहत्तर लोगों की मौत हो चुकी है। देश में रिकवरी रेट घटकर छियासी फीसदी हो गया है, यानी देश में कुल पीड़ित मरीजों में से अब तक एक करोड़ उनतीस लाख तिरपन हजार आठ सौ इक्कीस मरीजों को ठीक किया जा चुका है। इसी के साथ देश में अब एक्टिव मामलों की संख्या बढ़कर बारह दशमलव आठ शून्य फीसदी यानी उन्नीस लाख उनतीस हजार तीन सौ उनतीस हो गई है।
स्वास्थ्य मंत्रालय की ताज़ा जानकारी के अनुसार देश में कोरोना वैक्सीन की बारह करोड़ अड़तीस लाख बावन हजार पाँच सौ छियासठ डोज दी जा चुकी है, जिनमें से बारह लाख तीस हजार सात वैक्सीन की डोज पिछले 24 घंटों में ही दी गई है। आईसीएमआर द्वारा जारी आंकड़ों के अनुसार कोरोना के 26 करोड़ अठहत्तर लाख चौरानबे हजार पाँच सौ उनचास सैंपलों की जांच की जा चुकी है, जिनमें से तेरह लाख छप्पन हजार एक सौ तैंतीस सैंपलों की जांच पिछले 24 घंटों में ही हुई है। कोविड के एक साल में सबसे अमीर और भी अमीर हुए हैं, वहीं मिडिल क्लास और गरीब बुरी तरह से पिटे हैं। अगर देश की 100 सबसे अमीर लोगों को पिछले साल में बढ़ी संपत्ति को देखा जाए तो देश के सबसे 10% गरीब लोगों में बांट दी जाए तो हर एक को चौरानबे हजार रुपये मिलेंगे। यानी देश के सबसे 100 अमीर लोगों की संपत्ति अगर सबसे गरीब लोगों में बांटी जाए तो सबको चौरानबे हजार रुपये। अगर अमीर और भी अमीर हुए हैं तो पिछले साल 3.2 करोड़ लोग मिडिल क्लास से फिसल कर गरीब तबके में पहुंच गए हैं और 7.5 करोड़ लोग गरीबी रेखा के नीचे चले गए हैं। इन्हीं सब मुद्दों पर बात कर रहे हैं Aunindyo Chakravarty, आइए सुनते हैं उन्हें।
कोविड अमीर गरीब नहीं देखता है, लेकिन कोविड का जो इकोनॉमी पर असर है, जो आर्थिक असर है, वो साफ है। अमीरों को और भी अमीर करता है और गरीबों को और भी गरीब। एक रिपोर्ट निकला है, हुरुन रिपोर्ट बोल के, हर साल निकलता है। इसमें क्या होता है कि चीन और भारत में जो अमीर लोग हैं, जो करोड़पति लोग हैं, जो सुपर रिच है, उनका एक ब्यौरा दिया जाता है, लिस्ट निकलता है उसमें। और इसमें एक चीज सामने हमारे आ रहा है कि इस साल हमारे देश में, जब आप जानते हैं कि हमारे देश की आय, कुल आय जिसको हम जीडीपी कहते हैं, वो लगातार गिरा है, 10% गिरा है। हमारे देश में डॉलर बिलियनर, डॉलर बिलियनर 55 और डॉलर बिलियनर बन गए हैं, यानी कि 45% हमारे देश में डॉलर बिलियनर का नंबर बढ़ गया है। डॉलर बिलियनर मतलब क्या होता है? जिनके पास एक बिलियन डॉलर की संपत्ति कम से कम हो। आप जानते कितना होता है? मतलब साढ़े सात हजार करोड़ रुपए, साढ़े सात हजार करोड़ रुपए की संपत्ति कम से कम इन लोगों के पास होता है, तो वो डॉलर बिलियनर होता है। मेरा नंबर नाम नहीं आया इस लिस्ट में, मैं 4-5 रुपए से पीछे रह गया, लेकिन खैर अगर आप एक ऑक्सफैम का रिपोर्ट देखिए, हमारे देश में जो बिलियनर है, सबसे 100 बड़े बिलियनर्स, जो सबसे अमीर 100 लोग हैं, इनकी जितनी कोविड के टाइम 2020 में संपत्ति बढ़ी है, वो अगर उनसे लेकर हमारे देश के 10% जो सबसे गरीब लोग हैं, लगभग, अ, कितने होंगे, लगभग 13 करोड़ बीस, अ, अस्सी लाख के आसपास, 13 करोड़ 80 लाख के आसपास जो सबसे गरीब लोग हैं उनमें बांट दिया जाए तो आपको पता है कितना मिलेगा उनको? हर एक आदमी को 94,000 रुपए का चेक ऑक्सफैम कहता है मिलेगा। अगर 100 लोगों से पैसा, जिनकी उतनी बढ़त हुई है, बाकी नहीं, इस साल जितनी उनकी संपत्ति बढ़ती वो लेकर ए 13 करोड़ 80 लाख लोगों, सबसे गरीब जो द-, 10% लोग हैं उनमें बांट दिया जाए तो उनको मिलेगा लगभग एक लाख रुपए। चलिए पंद्रह लाख नहीं, लेकिन <laughs> एक लाख जरूर मिल सकता था। खैर, ये तो हुआ हुरुन रिपोर्ट और ऑक्सफैम की बात कर रहा हूं मैं। और जैसे मैं कह रहा था कि इसी बीच गरीब और भी गरीब हो गए हैं। और इसमें अभी-अभी एक लेख लिखा है विवेक कौल जी, आर्थिक विषयों के विशेषज्ञ हैं और साथ में वो विशेषज्ञ हैं हिंदी फिल्म की और जासूसी किताबों की। खैर, उन्होंने एक लेख लिखा है अभी कुछ दिन पहले, वो आप ज़रूर पढ़िएगा, ढूंढ कर पढ़ लीजिए वो लेख, क्योंकि उसमें बहुत कुछ है। उसमें उन्होंने बताया है कि हमारे देश में जो लोग गरीबी रेखा के ऊपर थे, गरीबी रेखा के ऊपर थे मतलब गरीब थे लेकिन गरीबी रेखा के नीचे नहीं थे, ऐसे लोग साढ़े सात करोड़ और लोग गरीबी रेखा के नीचे चले गए। साढ़े सात करोड़ और लोग। एक तरफ पचपन लोग डॉलर बिलियनर हो गए हैं, साढ़े सात करोड़ और लोग गरीबी रेखा के नीचे चले गए हैं। और मैं अगर बाकी डेटा भी देखूं, जैसे जैसे कि मैं हर वीडियो में आपको CMI, centre for monitoring Indian economy का डेटा लेकर, आंकड़ा लेकर आपको बताता हूं। हर महीने, हर हफ्ते सीएमआई डेटा एक सर्वे करती है जिससे वो पता करती है कि कितने लोगों के पास रोजगार है। तो अगर मैं मार्च 2020 का डेटा देख लूं तो और उसके साथ तुलना कर लूं मार्च 2021 का, तो हमारे देश में कुल जितने लोगों के पास रोजगार है वो बढ़ा है, आधा परसेंट बढ़ गया है, कम नहीं हुआ है। लेकिन जो लोग या तो अनपढ़ हैं या पांचवी तक पढ़े हैं, प्राइमरी स्कूल तक पढ़े हैं, ऐसे लोगों का रोजगार 35% से ज्यादा घट गया है। 35% ऐसे लोगों का रोजगार घट गया है। और आप जानते हैं कि अनपढ़ और कम पढ़े लिखे लोग कौन होते हैं? गरीब लोग होते हैं। इसका मतलब साफ है कि जो गरीब लोग हैं उनके हाथ से नौकरियां चली गई है, रोजगार उनका चला गया है।
सब कह रहे हैं कोरोना की यह दूसरी लहर ज़्यादा खौफनाक है और मारक है, लेकिन क्यों? वैज्ञानिक कारण के अलावा इसके सामाजिक और शासकीय कारण भी हैं। बीते साल भर में हमारे निर्वाचित शासकों ने जिस शिद्दत से जगह-जगह चुनाव लड़े हैं और चुनावी रैलियां की हैं, ये सामाजिक स्तर पर बड़े-बड़े जितने बड़े धार्मिक आयोजन हुए हैं, क्या उतनी ही शिद्दत से स्वास्थ्य सेवाओं और संरचनाओं को विकसित और व्यवस्थित करने के लिए कोशिश की गई है? शासकीय और सामाजिक स्तर पर बेहद अफसोसनाक लापरवाही के चलते ही ये हालात पैदा हुए हैं, ऐसा मानना है वरिष्ठ पत्रकार Urmilesh का। आइए सुनते हैं उन्हें।
इस वक्त जब हम आपसे बात कर रहे हैं तो पूरी दुनिया में कोरोना से जो प्रभावित मुल्क हैं, बड़े मुल्क जहां सबसे अधिक तबाही है, उसमें भारत नंबर वन हो गया है। यानी प्रतिदिन जो केसेस हैं इस बार उसमें भारत ने अमेरिका, ब्राज़ील और टर्की को बहुत पीछे छोड़ दिया है। कई प्रदेशों में, खासकर हिंदी भाषी क्षेत्र के जो प्रदेश हैं, उनमें कई ऐसे इलाके हैं जहां पर, खासकर पिछड़े इलाके, जहां पर घनी आबादी वाले गांवों में कोविड नाइन्टीन का प्रकोप तेजी से तेजी से वहां पर पहुंचा है और मौतें शुरू हो चुकी हैं। और जो आप बहुत सारे प्रदेशों में श्मशान घाटों पर या श्मशान घरों जो गृह बनाए गए हैं, कंपाउंड बनाए गए हैं, जहां परिसर बनाए गए हैं, जहां ये सब होता है, वहां पर जो चिताओं की जो तस्वीरें जो देखे हैं आपने अखबारों में, उसमें बहुत सारी तस्वीरें उन लोगों की भी हैं जो वाकई रिकॉर्डेड नहीं हैं। तो ये हालात जो है उन प्रदेशों में भी बने बने हैं जहां पर चुनाव हो रहे हैं। अभी आप जानते हैं कि उत्तर प्रदेश में पंचायतों के चुनाव हो रहे हैं और पंचायतों के इस चुनाव में कितना ज़्यादा इंटरेक्शन, कितना ज़्यादा लोगों से मिलना जुलना लोगों का हो रहा है, उसकी कल्पना भी नहीं की जा सकती है। लोग तो केवल बंगाल असम की बात सोच रहे हैं, लेकिन यहाँ तो उत्तर प्रदेश में भी चुनाव हो रहा है और उस चुनाव की जो पांच चरणों का चुनाव है और उस चुनाव की जो धमक है वो गांव-गांव पहुंच रही है। तो सोचिए दोस्तों कि हम उपाय क्या कर रहे हैं। हम फैलाने का तो बहुत सारा उपक्रम चल रहा है कि लेकिन हम रोकने का उपक्रम कितना कर रहे हैं। अब आपको एक उदाहरण मैं देता हूं। एक मध्य प्रदेश के मंत्री जी हैं। मध्य प्रदेश के मंत्री जी ने एक बड़ा बयान दिया बयान दिया कि मरने पर क्या, जिसकी मौत आएगी वो तो मरेगा ही। अब ये एक मंत्री कह रहा है और सार्वजनिक जगह पे कर रहे हैं कि जिसकी मौत आएगी वो तो मरेगा ही, यानी कोरोना से मरने वाले लोग स्वाभाविक मौत मर रहे हैं उनके हिसाब से। इसका अर्थ यही निकलता है। दोस्तों, बहुत बड़े जो लोग हैं, जो बड़े ओहदे पर लोग हैं, वो काफी निश्चिंत देखते हैं। उनके चेहरे को देखिए, वो कई बार मास्क भी नहीं लगाते हैं। भारी भीड़ में भी बड़े ओहदेदारों को आप देखते हैं कि मास्क नहीं लगाते। ये क्यों? क्योंकि उनको मालूम है कि उनका कोरोना कुछ नहीं बिगाड़ेगा। उनके बड़े बंगलों में एक कोने में अस्पताल, मिनी अस्पताल खुल जाएगा उनके लिए। सिलेंडर क्या, उनके लिए हर चीज उपलब्ध हो जाएगी। सर्वश्रेष्ठ वैक्सीन, तुरंत ऑक्सीजन सिलेंडर, और तो और जो रेमडेसिविर डेसिवियर जो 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 दवा है जो लोगों को, आम लोगों को मिल नहीं रही है बाजार में, वो उसकी न जाने कितनी खुराकें उनको तुरंत उपलब्ध हो जाएंगी। इसके अलावा जितने और उपाय हो सकते हैं बचाने के, वो सब कुछ उपलब्ध हो जाएगा और कहीं अस्पताल में दौड़ना नहीं पड़ेगा। यहां तो अस्पतालों के बाहर लाइन लगी हुई है, चाहे दिल्ली हो चाहे छोटे शहर हो। लोगों के पास बेड नहीं है अस्पतालों में। और जो दावा किया जा रहा है कि दो लाख से अधिक अस्पताल खुल गए पूरे देश में कोविड के, दो हज़ार से अधिक, और इतने दो लाख बेड हो गए, तो ये चीज़ें जो हैं उस देश के बारे में कही जा रही हैं जहां की आबादी 132 करोड़ से ज़्यादा पहुंच चुकी है। तो आप कल्पना कीजिए, ये कोई यूरोप का छोटा देश नहीं है, एक विशाल देश है, दुनिया का दूसरी दूसरा सबसे बड़ा देश आबादी के हिसाब से। लेकिन जिन देशों ने काउंटर किया बेहतर ढंग से, उन्होंने परफॉर्म किया है, उन्होंने वो संजोग बस वहां कोरोना नहीं खत्म हुआ है, चाहे वो क्यूबा हो, वियतनाम हो, कोरिया हो, चाइना हो, इन सब ने फाइट आउट किया है। आपने पिछले एक डेढ़ सालों में हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर पर कितना ध्यान दिया? आपने जो हमारी स्वास्थ्य सेवाएं हैं, आपने कहा कि 20 लाख करोड़, इतना लाख करोड़, अरे भाई वो गया कहाँ, वो किधर दिखा अस्पतालों में? जिला अस्पतालों को बेहतर बनाने के लिए गैस, कम से कम ऑक्सीजन की का सिलेंडर ले जाने के लिए क्या प्रबंध किया गया? आज चिल्लाया जा रहा है कि ऑक्सीजन लाओ, ऑक्सीजन लाओ, लेकिन एक साल में वो प्रबंध क्यों नहीं हुआ? आप कह रहे हैं कि नहीं, सबको हम रेमडेसिविर जो मेडिसिन है वो उपलब्ध कराएंगे जहां भी जरूरत होगी, लेकिन ये उपलब्ध पहले क्यों नहीं कराई गई? अब तो मिल नहीं रही है लोगों को। इसी तरह से जो और जो ज़रूरी चीज़ें हैं, उन उन दवाओं की जो कमी है, जो जो जीवन रक्षक दवाएं हैं, वो जिला अस्पतालों से बाहर हैं। जिला अस्पतालों में सीटी स्कैन नहीं है। जब मॉडल जो आपके देश का डेवलपमेंट का है, जब उस प्रदेश के जिला अस्पतालों में नहीं है, तो पिछड़े प्रदेशों में कैसे संभव होगा? तो दोस्तों, ये कोरोना का जो एक तांडव इस समय चल रहा है, उसमें हमारे जो योजनाकार हैं, जो बड़े ओहदेदार हैं, जो हमारी सत्ताएं हैं, हम किसी एक पार्टी की सत्ता की बात नहीं करते हैं, हम तो पूरी सत्ताओं की बात करते हैं, पूरी सियासत की बात करते हैं कि आखिर वो मिजाज कहाँ है कि दुनिया के उन देशों की तरह वो कोरोना से लड़ सकें जिन्होंने सचमुच अपनी जनता को, अपने लोगों को बचाने के लिए मेहनत की है, समझदारी दिखाई है, ईमान दिखाया है।
NewsClick की डेली राउंडअप में बस इतना ही। इन सभी खबरों को और विस्तार में जानने के लिए आप जा सकते हैं NewsClick की वेबसाइट पर। हमें फॉलो कीजिए ट्विटर, फेसबुक, इंस्टाग्राम पर और सब्सक्राइब कीजिए यूट्यूब पर। साथ ही साथ देखिए हमारी हिंदी वेबसाइट hindi dot NewsClick dot in. देखते रहिए NewsClick. धन्यवाद।